अगर आप एक Bigg Boss व्यूअर है शुरू से, तो कई मौकों पर आपके मन में ये सवाल तो ज़रूर उठा होगा कि क्या Bigg Boss होता है स्क्रिप्टेड? क्या रहता है अंदर जाने के बाद माहौल? क्या मेकर्स बताते रहते हैं कि कब किसको किससे भिड़ना है? तो उस पर एक बहुत बड़ा हम आपके ऊपर लेकर आए हैं, तहकीकात करके बहुत बड़ा रिपोर्ट लेकर आए हैं इस पूरे सिलसिले को क्लियर करने के लिए और बताते हैं क्या है Bigg Boss का असली राज। Hello, this is Lisa Gangwani और यहाँ पर हमने कई सारे जो है चीजें छानी, कई सारे फैक्ट्स देखे, कई सारे ट्वीट्स पढ़े और कई सारे लाइव वीडियोस की क्लिप्स सुनी और उससे पता चल रहा है कि Bigg Boss किस तरीके से किया जाता है स्क्रिप्ट। जी हाँ, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। Bigg Boss भले ही ए टू जेड स्क्रिप्टेड ना हो, भले ही डायलॉग्स और लड़ाइयों की स्क्रिप्ट अंदर ना भेजी जा रही हो, लेकिन हर कैरेक्टर को किस तरह से बिहेव करना है ये पहले से तय हो जाता है। हम आपको बता दें कि काम्या पंजाबी ने अपने एक ट्वीट के जरिए बताया minimum guarantee of weeks के बारे में। इसके थ्रू पता चलता है कैसे होता है Bigg Boss फिक्स। हम आपको बता दें minimum guarantee of weeks पहले होता क्या है। अगर आप घर के अंदर जा रहे हैं, मान लीजिए आप एक प्रोमिनेंट स्टार हैं, मान लीजिए यहाँ पर हम ले लेते हैं जैस्मिन भसीन को, जो कि कल नहीं हुई इविक्ट, वो हैं एक प्रोमिनेंट स्टार और वो अपने कॉन्ट्रैक्ट में पहले से लिखवा कर आती हैं कुछ हफ्तों का टाइम। जी हाँ, अगर मान लीजिए अगर उन्होंने 12 हफ्तों का टाइम लिखवाया है, यानी कि 12 हफ्ते जैस्मिन टिकेंगी ही टिकेंगी घर में। और अगर किसी वजह से वो एलिमिनेट हो जाती हैं, बहुत कम वोटों की वजह से एलिमिनेट हो जाती हैं, कुछ भी वजह होती है जिसकी वजह से उन पर एलिमिनेशन की तलवार लटकती है, तो उस टाइम पर Bigg Boss कुछ ऐसा करने की कोशिश करते हैं कि या तो जैस्मिन नॉमिनेशन से बच जाए या फिर एलिमिनेट ना हो, नो एलिमिनेशन वीक डिक्लेयर हो जाती है वो हफ्ता। लेकिन अगर कुछ भी करके एलिमिनेशन से नहीं बचा सकते हैं अगर जैस्मिन को, तो फिर जैस्मिन को जितने हफ्ते की गारंटी मिली है उतने हफ्ते का पेमेंट पहुंचेगा ही पहुंचेगा। ऐसे में जब minimum गारंटी शामिल होती है किसी भी कंटेस्टेंट के कॉन्ट्रैक्ट में, तो उसका एक पूरा प्ले डिसाइड हो जाता है कि उसको कहाँ जाकर किससे भिड़ना है, किससे लड़ाई करनी है और कैसे कैसे अपने गेम को उनको संवारना है। ऐसे कई मौकों पर लाइव वीडियो में हम लोगों को क्लिप दिख चुकी है जहां पर कंटेस्टेंट कर रहे हैं उनकी कॉन्ट्रैक्ट्स की डिटेल के बारे में डिस्कस। जी हाँ, एक क्लिप लाइव वीडियो के थ्रू अगर हम लोग सुने तो उसमें पता चल रहा है किस तरीके से अली गोनी को मिली थी 10 वीक की minimum गारंटी। अगर अली नहीं टिके 10 वीक तक, उनको पेमेंट तो जरूर पहुंचेगा, लेकिन अगर पेमेंट नहीं पहुंचता है तो अली इस कॉन्ट्रैक्ट के बेसिस पर Bigg Boss पर सवाल उठा सकते हैं। लेकिन हम आपको बता दें अली बहुत पहले ही एलिमिनेट हो गए हैं 10 हफ्ते से। ऐसे केस में या तो उनको वापस लाया जा सकता है और अगर वापस नहीं लाते हैं Bigg Boss के मेकर्स तो उनको पेमेंट तो देनी ही होगी।
अब राहुल वैद्य की जब एलिमिनेशन का यहाँ पे पूरा सीन आ रहा है, तब काम्या पंजाबी ने मिनिमम गारंटी का ये मुद्दा उठाया है कि मिनिमम गारंटी गेम को काफी हद तक अफेक्ट कर देता है, क्योंकि हो सकता है राहुल वैद्य अपनी मिनिमम गारंटी में इतने ही हफ्ते लिखवा कर लाए हों और इन इतने हफ्तों के बाद Bigg Boss मेकर्स ने उनको एलिमिनेट करना सही समझा, क्योंकि जैस्मिन की मिनिमम गारंटी ऑफ वीक्स ज्यादा हो सकती है। अब क्या होगा Bigg Boss का अगला स्टेप, किस तरीके से वो राहुल वैद्य के एविक्शन को करेंगे प्रूव और किस तरीके से उनके एविक्शन को जस्टिफाई करेंगे जैस्मिन भसीन के आगे, ये रहेगी देखने वाली बात। हम आपको ये भी बता दें कि अगर पिछले सीजन में आप कुछ एंटरटेनर्स को देखें जैसे कि आसिम रियाज, शहनाज गिल, ये लोग किसी भी मिनिमम गारंटी के साथ नहीं आए थे, लेकिन शो को इतना ज्यादा कंटेंट दिया था कि इनको निकाल पाना पॉसिबल ही नहीं हो रहा था। अगर ये लोग निकले निकल जाते शो से तो कहीं ना कहीं शो की टीआरपी भी अफेक्ट होती और ऑडियंस का बैकलैश झेलने को मिलता Bigg Boss को कि ये लोग हाईएस्ट वोटेड भी रहते थे। लेकिन इस सीजन में कोई भी इतना ज्यादा प्रोमिनेंटली निकल कर नहीं आया है। रुबीना को बोले तो वो जरूर प्रोमिनेंटली निकल के आ रही हैं, थोड़ा बहुत राहुल का भी दिख रहा था, लेकिन बाकी कंटेस्टेंट्स का कुछ ऐसा प्रोमिनेंस निकल के नहीं आया है, कोई भी इतना ज्यादा एंटरटेनिंग निकल के नहीं आया है, इसलिए इस बार मिनिमम गारंटी ऑफ वीक्स के अकॉर्डिंग ही चल रहा है ये सीजन। तो ये है पूरा सबूत, पुख्ता तरीका जिस तरीके से होता है Bigg Boss स्क्रिप्ट। क्या कहना चाहेंगे आप इसके बारे में, जल्दी से लिखकर बता दीजिए हमें कमेंट सेक्शन में। साथ ही हमारा चैनल देखते रहिए क्योंकि ऐसे एक्सक्लूसिव रिपोर्ट्स हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे हमेशा।